So welcome back guys to AnimeTime Moments. आज के दिन हम बात करने वाले हैं swallowed star के ऑफिशियल एपिसोड 135 पर। एपिसोड स्टार्ट होते ही हम सबसे पहले उसी व्यू को देखते हैं जहां पर लू फेंग और रोंग जुन की फाइट अभी तक चल रही होती है और रोंग जुन ने अपने क्लोन को क्रिएट किया होता है और अपने क्लोन को क्रिएट करने के बाद डेफिनेटली रोंग जुन लू फेंग को बहुत ही ज्यादा हार्ड टाइम देने वाला है। ऐसा होता अगर तो लू फेंग के पास कोई और टेक्निक ना बची होती। तो जैसे ही लू फेंग देखता है कि रोंग जुन ने अपने क्लोन को क्रिएट किया है तो क्लोन को क्रिएट करने की वजह से यहाँ पर स्पेस में जो फ्लक्चुएशंस आती हैं उनको लू फेंग समझ लेता है और उसी के साथ ही कहता है रोंगजुन की बॉडी की साइड्स पर मौजूद स्पेस डिस्टॉर्ट हो रही है और उसमें क्वांटम सेपरेशन आ रही है और दोनों ही ऐसा लग रहा है कि जैसे रोंगजुन की फिजिकल बॉडी से, और जहां तक मुझे लगता है ये किसी ना किसी तरीके एब्सोल्यूट स्पेस की तरह के साथ मिलती जुलती टेक्निक है। तो एब्सोल्यूट स्पेस जो कि लू फेंग को गोल्डन हॉर्न बीस्ट की टेक्निक्स में से मिलती है, उसकी सीक्रेट टेक्निक के फर्स्ट लेवल में लू फेंग फिजिकल फॉर्म के बिना इल्यूजन्स को क्रिएट कर सकता है, जिसमें क्लोन तो लू फेंग भी क्रिएट कर सकता है मगर उसकी फिजिकल बॉडी नहीं होगी। मगर लू फेंग कहता है कि अगर तो मैं रोंग जुन की स्पेस पैटर्न को अच्छे तरीके से समझ लेता हूँ तो उसके बाद मैं भी ऐसा करने में कामयाब हो जाऊंगा और शायद से उसके बाद मैं भी एक फिजिकल ह्यूमन बॉडी क्रिएट करने में ही कामयाब हो जाऊं। जिसके बाद जैसे जैसे ये फाइट आगे बढ़ रही होती है तो वैसे वैसे लू फेंग रोंग जुन की इस टेक्निक को समझता जा रहा होता है और एक पॉइंट पर आकर जैसे ही रोंग जुन लू फेंग को फिनिश करने लगता है तो तब तक लू फेंग भी इस टेक्निक को समझकर अपनी बॉडी का क्लोन तक क्रिएट कर चुका होता है और यहाँ पर ये फाइट एक ऐसे लेवल पर पहुंच जाती है जहां पर लू फेंग भी रोंग जुन की एबिलिटीज के काफी ज्यादा करीब तक पहुंच जाता है। और अभी के लिए ये फाइट दोबारा से एक ऐसे पॉइंट पर पहुंच जाती है जहां पर हमें कुछ भी नहीं पता कि इन दोनों में से कौन जीतने वाला है। तो जैसे ही रोंग जुन लू फेंग को ये टेक्निक यूज करता देखता है तो उसी के साथ ही कहता है क्या तुम भी ऐसी इल्यूजन्स को क्रिएट कर सकते हो। जिसके बाद जैसे ही ये फाइट आगे बढ़ती है तो उसी के साथ ही लू फेंग और उसका क्लोन मिलकर रोंग जुन का सामना करने लगते हैं और दोबारा से यहाँ पर फिजिकल कॉम्बैट स्टार्ट होती है। मगर कुछ ही ब्लोज के बाद रोंग जुन लू फेंग के क्लोन पर अटैक करता है और ये क्लोन लू फेंग को फिनिश ही कर देता। मगर ऐसा होने से लू फेंग सिर्फ इस वजह से बचता है कि उसका क्लोन इल्यूजन से क्रिएट हुआ है, जिसकी वजह से जैसे ही लू फेंग का ये क्लोन खत्म होता है तो लू फेंग एक और क्लोन को क्रिएट कर लेता है, या फिर उसकी मूवमेंट स्पीड इतनी होती है कि ऐसा लगता है कि शायद से उसने टेलीपोर्ट किया है। जिसके बाद दोबारा से लू फेंग रोंग जुन पर अटैक करता है और रोंग जुन को काफी ज्यादा हैवी ब्लो देता है और यहाँ पर यह फाइट फिजिकल फाइट्स के साथ साथ डोमेन फाइट में भी ट्रांसफर होती जा रही होती है, जहां पर ये दोनों अपनी डोमेन्स का भी काफी ज्यादा हैवीली यूज कर रहे होते हैं और अपनी सारी पावर को ही तकरीबन अनलीश कर रहे होते हैं, जिसमें से दोनों का अटैक जैसे ही कंप्लीट होता है तो दोनों में से कोई भी नॉकआउट नहीं होता। मगर इन दोनों की स्पिरिचुअल पावर और फिजिकल पावर काफी ज्यादा हद तक एग्जॉस्ट हो चुकी होती है, जिसके साथ ही रोंगजुन जैसे ही लूफेंग पर अटैक करने लगता है तो लूफेंग भी अपने फिजिकल वेपन लाइटनिंग स्वॉर्ड को बाहर निकाल लेता है, जो कि अर्थ के ग्रेड के हिसाब से डबल एस रैंक का वेपन है। और उसी के साथ जैसे ही ये दोनों अपने कुछ अटैक्स को एक्सचेंज करते हैं तो दोनों ही अपने फाइनल मूव का यूज करते हैं, जहां पर देखने वाली सारी ऑडियंस ही सबको देखकर काफी ज्यादा हैरान रह जाती है, क्योंकि एट दी एंड लूफेंग इस मैच को हार चुका होता है। मगर इस मैच को हारने के साथ साथ लूफेंग एंड तक फाइट करने की वजह से रोंगजुन की रिस्पेक्ट को भी हासिल कर चुका होता है, जिसकी वजह से लूफेंग जैसे ही गिरने लगता है तो रोंगजुन उसे होल्ड कर लेता है और यहाँ से इन दोनों का एक ऐसा बॉन्ड स्टार्ट होता है जो कि हमें सीरीज के हाफ से ज्यादा हिस्से तक देखने को मिलेगा। जिसके साथ जैसे ही ये फाइट कंप्लीट होती है तो जिन लोगों ने तो लूफेंग के जीतने से उम्मीद लगाई थी वो लोग काफी ज्यादा सैड होते हैं, मगर जिन लोगों ने लूफेंग के हारने से उम्मीद लगाई थी वो सब लोग इसकी वजह से काफी ज्यादा खुश होते हैं। मगर उसी के साथ ही होंग कहता है, इस हद तक रोंगजुन का मुकाबला करना और उसे इतनी ज्यादा अच्छी फाइट देना, हमारे थर्ड ब्रदर का नाम चियानवू यूनिवर्स में ऑलरेडी काफी ज्यादा ऊंचाई तक पहुंच चुका है। जिसके साथ ही हम देखते हैं लूफेंग और रोंगजुन को, जहां पर रोंगजुन लूफेंग से कहता है, इन मैचेस में बार बार हिस्सा लेना मेरे किसी भी काम का नहीं है, मगर तुम्हारे साथ फाइट करना मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा है और इस फाइट को मैं बहुत ज्यादा एंजॉय कर पाया हूँ और मुझे इस बात की पूरी उम्मीद है कि आने वाले टाइम्स में तुम और भी ज्यादा अच्छे रिजल्ट शो करोगे। जिसके साथ ही ये दोनों वर्चुअल स्पेस से बाहर आ जाते हैं और इसी के साथ ही शायद से हम दोबारा से बोलान को देखते हैं, मगर ये मुझे बोलान लग भी रहा है और नहीं भी लग रहा, क्योंकि नॉवल में बोलान का कैरेक्टर एक मेल का कैरेक्टर है, मगर ऐसा हो भी सकता है कि सीरीज में उसे चेंज कर दिया गया हो। और उसी के साथ साथ जिस तरह से सीरीज इस कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस करवा रही है, ये बात भी कंफर्म है कि ये जो भी फिगर है ये कोई इंपॉर्टेंट फिगर है। जिसके साथ ही हम देखते हैं थ्री एक्स माउंटेन के लीडर को। रोंगजुन लास्ट की हंड्रेड जीनियस बैटल्स में से सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट जीनियस है। और रही बात लूफेंग की, तो लूफेंग बहुत ही ज्यादा काल्म कैरेक्टर है और बैटल्स में बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल है और इसका डिफीट रेट भी काफी ज्यादा लो है, जिसकी वजह से ये बात तो कंफर्म है कि आने वाले टाइम में लूफेंग और भी ज्यादा अच्छा फाइटर बनेगा और अपने लिए बेहतर नाम बनाएगा। जिसके साथ ही लूफेंग जैसे ही वर्चुअल स्पेस से बाहर आता है तो सबसे पहले तो उसे इस फाइट के बाद इस बात की समझ लगी होती है कि स्पिरिचुअल मास्टर्स का काम स्पिरिट के थ्रू फाइट करना होता है और वेपन्स का यूज वो लोग बॉडी से ज्यादा करते हैं। और ये बात लूफेंग के लिए समझना भी बहुत ज्यादा जरूरी थी, क्योंकि लूफेंग इतना ज्यादा वेपन का यूज नहीं करता जितना ज्यादा फिजिकल फाइट में घुस जाता है, जिसकी वजह से अभी के लिए आने वाले टाइम में लूफेंग ज्यादा अपनी स्पिरिट पर फोकस करेगा। जिसके साथ ही हम देखते हैं शुशिन यहाँ पर आ जाती है और लूफेंग को आकर मिलती है और उसी के साथ ही होंग और लीशन भी दोनों यहीं पर आ जाते हैं, जहाँ पर आते ही होंग सबसे पहले लूफेंग से कहता है, तुम्हें इस मैच को हारने के बाद डिसअपॉइंट होने की कोई भी जरूरत नहीं है, जब तक तुम प्रैक्टिस कर लेते हो तो तुम्हें किसी भी बात का मसला नहीं रहेगा और आने वाले टाइम में तुम और भी ज्यादा अच्छे फाइटर बन जाओगे और अर्थ को डिफेंड कर सकोगे। जिसके साथ ही हम देखते हैं लूफेंग बबाता के वर्चुअल स्पेस में आ जाता है, जहां पर आते ही बबाता उससे कहती है, मैच रूल्स को देखा जाए तो साइकिल बैटल पीरियड के दौरान तुम्हें रोजाना दस मैचेस में हिस्सा लेना होगा, जो कि तीन साल तक चलता रहेगा।
जिसकी वजह से मैं तुम्हारे लिए एक बैटल प्लान क्रिएट कर रही हूँ। और उसी के साथ साथ मैंने तुम्हारी स्काई शील्ड को लेवल फाइव तक अपग्रेड कर दिया है, जिसमें के ब्लैक क्लाउड रिवर्सल टेक्निक आई होती है, जो कि लू फेंग की फ्लेक्सिबिलिटी को और भी ज्यादा इनहेंस कर देगी। और अपग्रेड होने के बाद इस वेपन की पावर और इसका व्यू और भी ज्यादा अमेजिंग हो जाता है, जिसके साथ ही बबाता उससे कहती है कि इसमें मौजूद पहले की जो चार फॉर्म है वो भी और ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुकी हुई है, जिसकी वजह से तुम्हें जल्दी से जल्दी इनको यूज करते हुए इसके साथ प्रैक्टिस करना होगी। जिसके साथ ही लू फेंग भी प्रैक्टिस के लिए रेडी हो जाता है और उसी के साथ ही लू फेंग बबाता से पूछता है कि आने वाले टाइम में मैं किस सीनियर के साथ फाइट करने वाला हूँ, जिसके साथ ही बबाता उसे बताती है मास्टर के पांचों अनडाइंग लेवल स्लेव में से तुम जियोशिया के साथ फाइट करने वाले हो, क्योंकि इसकी स्पीड बाकी के सारे अनडाइंग्स में सबसे ज्यादा अमेजिंग है और ये एक ऐसी जायंट गैलेक्सी से आता है जो कि बिलियंस ऑफ लाइट ईयर्स दूर है। मास्टर को ज्वाइन करने से पहले ये एक famous planet pirate demon clan से बिलोंग करता था, जो सुनते लू फेंग काफी ज्यादा शौक होता है क्योंकि उसने डीमन रेस का नाम शायद से पहली बार सुना है। जिसके साथ ही बबाता उसे बताती है डीमन क्लैन यूनिवर्स के सिक्स हाईएस्ट क्लैंस में से एक है। हालांकि उन सब की फिजिक्स काफी ज्यादा मोन्स्ट्रस फिजिक्स होती है और उनका इंटेलिजेंस ह्यूमंस के बराबर तक होता है, मगर उनका टैलेंट तुम सब लोगों में से सबसे ज्यादा हाई है। टेक्नोलॉजी को छोड़कर डीमन क्लैन के लोग ज्यादातर जेनेटिक्स पर वर्क करते हैं और अपनी बॉडीज में इस तरह की जेनेटिक्स को यूज करते हैं जिनके थ्रू उनकी लाइनेज और उनकी पावर काफी ज्यादा पावरफुल हो जाती है। जियोशिया कातू क्लैन का एक लो ब्लड लाइन वॉरियर था, जिसकी वजह से उसके क्लैन का प्रेशर उस पर काफी ज्यादा था और इसी की वजह से ही जियोशिया ने रॉयल क्लैन की प्लेट को इमोर्टल वॉरियर फाइट के दौरान चुरा लिया था, जिसकी वजह से डीमन क्लैन को इंसानों के क्लैन के साथ फाइट के दौरान हारना पड़ा था। और उसी फाइट में तुम्हारे मास्टर भी मौजूद थे, जिस फाइट के बाद मास्टर ने जियोशिया को रिकॉग्नाइज कर लिया था और उसके बाद उसे मास्टर का स्लेव बनने का मौका मिला था। और मैंने जियोशिया के क्लोन को तुम्हारे लेवल तक मैनेज कर दिया है, जिसकी वजह से उसका क्लोन भी उसी लेवल पर है जिस लेवल पर तुम हो। और अगर तो तुम इसका टेस्ट पास करने में कामयाब हो गए तो तुम्हें बहुत ज्यादा कुछ ही गेन होगा और तुम्हारी पावर काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी। जिसके साथ ही बबाता जियोशिया के क्लोन को एक्टिवेट करती है और एक्टिवेट होते ही जियोशिया के माइंड में पहली कोई भी बात ये नहीं आती कि मैं जिंदा कैसे हुआ हूँ या फिर मुझे कॉन्शियसनेस कैसे मिला है, बल्कि अपने सामने एक ओपोनेंट को देखकर जियोशिया काफी ज्यादा लाउडली हंस रहा होता है, जो कि काफी मॉन्स्ट्रस लॉटर होता है। जिसके साथ ही हमारा एपिसोड यहीं पर कंप्लीट होता है और मैं मिलता हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखियो।